हेलो स्टुडेंट्स मैं मम्ता मित्तल और आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का चेप्टर थरी परमानू तथा अनू तो पहले समझते हैं परमानू का मीनिंग क्या होता है आप सब इन ये बिल्लिंग तो देखी ही होगी तो बिल्लिंग किस से बनती है कमरों से कमरों के समझो को हम नाम क्या देते हैं बिल्लिंग का और कमरे किस से बन रही होते हैं दिवारों से दिवारे किस से बन रही है इटो से तो अगर हम सुपोस करें कि इमारत को बिल्लिंग को बनाने वाला smallest unit क्या है वो क्या आएगा eat eatो को crumbize लगा कर हमने building को त्यार किया तो इसी पलकार से अगर किसी तक की बात करते हैं हम let's suppose मेरे हाथ में यह है चौक है किससे बना होता है well known है कि इसमें calcium होता है आप सब को पता भी होना चाहिए कि इसमें क्या होता है calcium तो calcium चौक के अंदर calcium किस तरह से present होते हैं like this और number of calcium के कन इसके अंदर present होते हैं और इन कनों को नाम क्या दिया जाता है पर्मानों का तरी हमने समझना है कि smallest unit किसी भी चीज़ को बनाने वाला कौन होता है तो हमारे पास अंसर क्या आता है पर्मानों तो ये जो कन इस चोक में present हैं बहुत ही संख्या में हैं इतने छोटे होते हैं कि आप इनको नगन आखों से नहीं देख सकते और इसका नाम क्या होता है Adam या फिर हम क्या कहते हैं पर्मानों पर्मानों के बारे में जो रिसर्च है बहुत पहले से चर रही थी लगबग 500 इसा पूरव से ही इसके बारे में सोच विजार अलग अलग पॉइंट ओव व्यू रेफर कियेगे हमारे भातिये तथा ग्रीक फिलोसफर पदाद की विवाजता के बारे में बहुत तरह के अपनी अपनी विचार पेश कर रहे थी इनमें सबसे पहले आए महरिशी कर्नड महरिशी कर्नड की उनसार कोई भी पदाद है उसको तोड़ा जाएगा अब पदाद को तोड़ेंगे तो क्या होगा उसके छोटे टुकडे बन जाएंगे उसको और अधिक तोड़ो और तब तक तोड़ते रहो जब तक आपको ऐसा करना मिल जाए जो बिल्कूल अविवाजित हो मींस वो फर्दर तोटे नहीं उस अविवाजित उस सुक्ष्टम करन को उनके दवारा नाम दिया गया परमानू का इसके बाद आए एक और दाजनिक जिनका नाम था पकूदा कात्यया उन्होंने इसको थोड़ा सा दिस्तित करके हमारे आगे पेश किया उन्होंने टर्म क्या दी कि ये जो कन है ये इंडुईजवल रूप ने नहीं पाई जाते ये एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं मींस एक कन दूसरे कन से किसी ना किसी तरह के बाद के दवारा आपस में जुड़ा होता है जिसके कान हमारे पास पतात के भविन रूप प्राप्त होते हैं तो ये था इंडियन फिलोसफर्स के दवारा दिया गया पॉइंट ओफ व्यू नो डाउट वो परमानु की कंसेप्ट के उपर पहुंचे लेकिन कोई एक्सपेरिमेंट नहीं दिया गया सिरफ विचारतारा रखी गई वगर इसी समय ही ग्रीक दार्शनिक जिनका नाम था डैमोक्रीटर्स तथा यूसिपर्स उन्होंने अपने सुजाब दिली उनके अपोर्डिंग वी वही टर्म थी जो हमारे पास महरीशी कर्नड के दवारा देगी थी कि किसी वी पदात को लो उसको विवाजित करते जाओ जब आप उसको बार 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 विवाजित करते जाओगे मीज तोड़ते जाओगे तो अंत में एक ऐसी सीमा आ जाएगी कि कन विवाजित होना बंद कर देगा और उस समय उस कन को नाम क्या दिया जाएगा परमान। लेकिन ये वही टर्म जैसे हमारे इंडियन दाशनिक के दवारा दिया गया था कि एक विचारधारा है। इसके बारे में अठार्मी शतावती तक कोई एक्सपेरिमेंटल पॉइंट ओ व्यू से एक्स्प्लिनिशन नहीं आई थी। इसके बाद आए जॉन डाल्टन ये आपनी हिस्ट्री है जिसको याद रखना है कि किस तरह से परमान। हमारे पास डिस्कवर हुआ। तो जॉन डाल्टन ने भी परमान। उसी कन को कहा जिसे महरिशी कनड ने परमान। कहा था। उन्हों ने अपना एक सिधान्त दिया जिसे डाल्टन के परमान। सिधान्त के नाम से जाना जाता है। और यह सिध्धान्त दिया गया था 1808 में तो यह सिध्धान्त क्या था अब हम उसके बारे में चल्जा करेंगी डाल्टन के परमानु सिध्धान्त का पहला पॉइंट क्या कहता है कि हमारे आसपास जो भी पतार्थ है कोई कोपी है, पैन है, पैंसिल है Anything means अगर हम Living Wing की भी बात करें हैं तो वो भी इसमें included है तो कोई भी पतार्थ जिसे आप कहते हो, वह किस से बना हुआ है, परमानु सिध्धान्त अगर मैं बात करें हूँ इस चोप की, या किसी कोपी की, या किसी पैन की तो उसके अंदर जो सुक्ष्टम कन है, means जब इसको ब्रेक अप किया जाएगा, छोटे छोटे हिस्सों में बाटा जाएगा, उससे छोटे हिस्से किये जाएंगे तो एंड में आप एक ऐसे कन पर पहुँच जाओगे, जो फर्दर ब्रेक अप नहीं होता, और विवाजित कन होगा, उसे नाम क्या दिया गया, परमानु का तो डाल्टन का point of view वही है, जो आरे पास हमारे पहले भारतिय या फिर ग्रीक दार्शनिकों का था, कि किसी भी पदात लेट को पी, पैन, किसी भी पदात को आप ले रहे हो, वह है सुक्ष्टम कनों से बना होता है, और उस कन का नाम क्या होता है, परमानु दूसरा point, परमानु अविवाजित सुक्ष्टम कन होते हैं, जो रसाइनिक अभिक्रिया में ने तो सर्जित होते हैं और ना ही उनका विनाश होता है, मीन्स रसाइनिक अभिक्रिया, क्या मीनिक होता है, जब भी आप कोई रसाइनिक अभिक्रिया मेंशन करते हो, तो उसमे में दो पार्ट होते हैं एक होता है अभिकारक और दूसरा उत्पार मेंस एक रियक्टेंट जो लेप साइड के उपर मेंशन किया जाता है और दूसरा परड़क्ट ठीक है तो जब आप कोई भी रसाइनिक अभिक्रिया करते हो क्या परड़क्ट बनते समय कोई एक परमानू नष्ट हो जाएगा मेंस यहां पर सिरफ सी ओ लिखा जाए ओटू ना लिखा जाए इसलिक पॉसिवल आप अब तक बहुत तरह की अभिक्रिया कर चुकी हो तो क्या ऐसा हो सकता है कि रियक्टेंट और परड़क्ट एक दूसरे से मैच ना करते हो कोई परमानू मिसिंग हो या क्योई न्यू परमानू मानलेते में यह कह दूँ एक रेफर कर दो क्या यह पोसिवल हो सबता है नहीं तो यही हमारे पास डॉल्टन साइंटिस के दवारा मेंशन किया गया कि जब कोई रिसाइनिक अभिक्रिया होती है ना यह है नश्ट होता है तो यह था परमानू सिधन का दूसरा पॉइंट नेक्स पॉइंट हमारे पास दिएगे तर्थ के सभी परमानू का द्रवयमान तथा दसायनिक गुंदरम समान होते हैं इसका मीनिंग क्या है कि लेट सुपोस यह हाईड्रोजन तर्थ है और इसके अं पॉइस है हाईड्रोजन की उनका शेप, उनका साइज, उनका मास, द्रवयमान, बॉल्यूम, रसायनिक, उनके गुंदरम सब क्या होंगे एक दूसरे से मैच करते होंगे according to Dalton इसमें बात में कुछ लिमिटेशन्स पाई की लेकिन अब हम क्या करें हैं Dalton के सिधान को तो उ एक तत्व के अंदर जितने भी परमानों पाई जाते हैं वो इन ओर रिस्पेक्ट एक दूसरे से बिल्कुल मैच करते हैं पॉर्थ पॉइंट बिन बिन तत्वों के परमानों के द्रवयमान तथा रसायनिक गुंदरम बिन बिन होते हैं अगर हम हाइड्रोजन का कमपैरिजन किसी और तत्व के परमानों से करते हैं तो अगर इनसे कमपैरिजन किया जाता है तो हम क्या कहेंगे कि यह सभी परमानों जो लीथियम की हैं वो एक दूसरे से मैच कर रहे होंगे क्योंकि यह हमारे पास जो हमारा पिछना पॉइंट था उसमें मैचन किया गया क्या यह सभी हाइड्रोजन से भी मैच करेंगे तो अंसर क्या आएगा नो बिन बिन तत्वों के अंदर प्रेजेंट जो भी आटम्स होती हैं वे एक दूसरे से इन ओल रिस्पेक्ट डिफरेंट होंगे उनका साइज उनकी शेर उनकी रसाइनिक गुंधरम सब एक दूसरे से डिफरेंट होंगे वो किसी भी रिस्पेक्ट में एक दूसरे से मैच नहीं करेंगे नेक्स पॉइंट है हमारा बिन बिन तत्वों के परमानों पर्स पर छोटी पूरन संख्या के उन पात में सेयोकर योगिक निर्मित करते हैं इन दूसरा अक्सीजन त्थ के परमानों को लिया जाए और इन दोनों को मिला कर हम किसी योगिक का निर्मान करते हैं यह हमने योगिक का निर्मान करना है तो निर्मान कैसे किया जाता है कि जो भी आप परिमानों लेते हो वह पूरन संख्या में लेते हो मेंस यह सा नहीं होगा कि H2O लिखा है H502, H1.602 इसना से नहीं होगा आलवेस जब भी आटम एक दूसे से जुड़ते हैं तो वो एक निश्चित अनपार्थ में एक दूसे से जुड़ेंगे और वह पूरन संख्या होगी ये compulsory condition है कि जब भी atom एक दूसरे से जुडेंगे तो वह पूरन संख्या में एक दूसरे से जुडती हैं तता योगी का निर्मान करते हैं नेक्स हमारा पॉइंट है किसी भी योगी के परमानों की सापेट्ष संख्या एवं परकार निश्चित होती हैं कहने का मीनिंग यह है कि अगर हम पानी की बात करें हैं मींस H2O पान कभी भी ऐसा हो सकते है कि मैंने एक टैप वाटर लिया है और उसमें जो पानी का सुत्र है वह बन जाए H3O या फिर समुन्दर से अप्टेन किया है तो उसका सुत्र बन जाए H0O अगर हम रेफर करें हैं कि वह एक दिया हुआ योगिक वाटर है तो उसमें प्रेजेंट जितने भी परमानू होते हैं एक दूसरे के सापेश उनकी जो संख्या होती है या योगिन से जो उनका अनपात होता है वह हमेशा फिक्स रहता है उसमें कोई चेंजर नहीं आती के पॉइंट्स जिसमें हमारे पास उन्होंने परमानू के लिए काफी हमारे कंसेप्स को क्लियर किया तो जब डॉल्डन के दवारा अठारा सो आठ इसमें में परमानू सितान्त दिया गया उसी समय की इन डा स्टार्टिंग ओफ 18th सेंचरी साइंटिस्ट वे फिलोसफर्स में यह कियोस्टी थी कि किस तरह से तर्थ एक दूसरे से कंबाइन करते हैं और जब वो कंबाइन करते हैं तब क्या होता है उसी समय एक ओर साइंटिस्ट जिनका नाम है एंटोनी एल लेवोसियर उन्होंने साइनिक से योजन के बहुत ही इंपोरेंट दो हमारे पास नियम दिये अब हम स्टड़ी करें हैं उनके दवरा दियेगे फर्स नियम को जिसका नाम है द्रवेमान सेलक्षन नियम द्रवेमान सेलक्षन नियम बहुत इजी है यह हमारे पास दिया गया था एंटोनी एल लेवोसियर तता जोसव एल प्राउस के दबादा तो पर्मानो सेलक्षन का नियम क्या कहता है कि किसी रसाइनिक अभिक्रिया में द्रवेमान ने तो सिर्जन किया जा सकता है और ने ही उसका विनाश होता है इस कंसेप्ट को explain करने के लिए let's suppose हम कोई reaction ले लेते हैं let's see plus O2 carbon plus oxygen तो क्या बनेगा CO2 यदि आप द्रवेमान की बात करते हैं तो इसका द्रवेमान कितना होता है 12 हम इसको gram से represent कर रही हैं वैसे द्रवेमान आप आके पढ़ोगे द्रवेमान को परमानों द्रवेमान को represent करने के लिए normally amu या फिर only u term को use किया जाता है उसको हम further detail में करेंगे oxygen एक oxygen का जो द्रवेमान होता है वह 16 होता है अब हमारे पास यह two time present है तो इसका द्रवेमान हमारे पास कितना हो जाएगा 32 gram तो इन दोनों का means carbon तथा oxygen जिसको हमने reactant refer किया है उसका total द्रवेमान हमारे पास कितना आजाता है that is 12 plus 32 means 44 gram clear और जब हम product की पास करते हैं तो product में हमारे पास बनी है carbon dioxide c means 12 plus O2 that is 32 तो यहाँ पर दी हमारे पास द्रवेमान कितना उप्टेन हो रहा है 44 यही हमारे पास द्रवेमान selection का नियम बताता है कि जब भी कोई रसाइनिक अभिकरिया होती है द्रवेमान नहीं तो बनेगा नहीं नष्ट होगा means कभी भी यह नहीं होगा कि आपके पास reactant 44 है और product आपके पास 40 आजाए या 50 आजाए इट इस नोट पोसिबल यह हमारे पास इन साइंटिस के तबारा बताया गया हमारे पास NCRT में एक प्रेशन इसके उपर देश्ट है एक अभिकरिया में 5.3 गराम सोडियम कार्पोनेट तथा 6 गराम एसिटिक अमल अभिकरित करते हैं 2.2 गराम कार्बन डायकसाइड 8.2 गराम सोडियम एसेटेट एवं 0.9 गराम जल उतपास के रूप में प्राप्त होते हैं इस अभिकरिया के दबारा दिखाएं कि यह परिक्ष्रन ग्रवेमान सरक्षन के नियम के अनुरूप है तो हमारे पास अभिकरिया क्या दिगी है सोडियम कार्बोनेट वो कमबाइन कर रहा है एसिटिक अमल से उनकी मात्रा भी हमारे पास दी गई है तो यह है हमारे पास अभी कारक या कहलो रियक्टेंट और रियक्टेंट का हमारे पास द्रव्यमान कितना आया है वो हम calculate कर लेंगे means 5.3 प्लस 6.0 तो यह हमारे पास कितना आजाएगा 11.3 ग्रेंट तो यह हमारे पास रियक्टेंट का द्रव्यमान आया उत्पार यह कहलो परड़क्ट हमारे पास क्या दिये गई है सोडियम एसेटेट, कार्बन डायोकसाइट तथा जल इन तीनों कीवी हमारे पास मत्रा दी गई है अब हम परड़क्ट का रविमान पता करते हैं हमारे पास 8.2, 2.2 and 0.9 दिया हुआ है तो वह हमारे पास क्या गईगा, that is 3.11, तो 11.3 ग्राम तो हमारे पास उप्टेइन क्या हुआ, कि जो रियक्टेंट का मास है द्रविमान है, वह हमारे पास परड़क्ट का द्रविमान है इसमीज यहाँ पर द्रविमान सेलक्षन का नियम लागू होता है दूसरा हमारे पास जो नियम दिया गया वह है था स्थेर अनपात का नियम स्थेर अनपात का नियम भी हमारे पास एंटोनी एल लैवोसियर के दवारा ही दिया गया था स्थेर अनपात के नियम के अकोर्डिंग योगिक दो या दो से अधिक तत्वों के मिलने से बनता है और दियेगे योगिक में तत्वों का अनपात सदेर स्थेर रहता है कौनसा अनपात उनके द्रवयमान का अनपात चाहिए योगिक को आपने किसी भी सोर से प्राप्त किया हो फॉर इक्जामपल इसको समझने के लिए हम वार्टर को लेते हैं अब वार्टर जो है हम किसी भी सोर से उप्टेन कर सकते हैं हम टैप वार्टर ले सकते हैं हम उसे कुए से प्राप्त कर सकते हैं तलाव से ला सकते हैं, जील से ला सकते हैं मेंस आप किसी भी सोल से वार्टर अप्टेन कर सकते हो वर्ट अगर उसे वार्टर कहा जाता है तो उसमें सदेव, हाइडोजन तखा अक्सीजन ये तक प्रेजेंट होंगी और ये एक निश्चित द्रवेमान के अनपात में प्रेजेंट हो जो हमारे पास होता है एक अनपात आठ तो हमारे पास whatever the source of a compound दिया गया द्रवेमान का अनपात हमेशा स्थिर रहता है इसी काल इसे स्थिर अनपात का नियम कहते हैं यदि हम बात करें कारवन डायोकसाइड तो कारवन डायोकसाइड को भी हम किसी भी source से उप्टेन कर सकते हैं जैसे हम सांस के दवारा CO2 को बाहर निकालते हैं कागस को जलाने से भी CO2 उत्पन होते है CACO3 इसकी बर्निंग करते हैं तो हमारे पास क्या उप्टेन होता है CAO and CO2 तो CO2 आपको डिफरेंट सोर्से से मिल रही है लेकिन हमारे पास थिर अनपात का नियम क्या कहता है कि CO2 को उप्टेन करने का source कोई भी हो यदि हम दियेगे compound को CO2 कहते हैं तो उसमें सदेव C तथा O means carbon तथा oxygen प्रेजेंट होंगी तथा उसका अनपात कितना होगा 3 अनपात 8 means carbon और oxygen के दिरवेमान का अनपात सदेव आपको 3 अनपात 8 मिलेगा इसे परकास से ही ammonia ammonia में nitrogen तथा hydrogen के दिरवेमान का अनपात सदेव 14 अनपात 3 होता है तो हमारे पास तथीर अनपात का नियम क्या कहता है किसी भी योगिक में तत्थ सदेव एक निश्चिद रवेमान के अनपात में विद्यमान होते हैं अपरेशन उठता है कि परमानों कितने बड़े होते हैं अब तक जो भी हमने पढ़ा हमने क्या मेंशन किया कि यह है किसी भी पतात को बनाने वारी सुक्ष्टम इकाई है इतना छोटा होता है कि इसको हम नगने रेफर कर सकते हैं मीज जो हमें आँखों से दिखाई नहीं देते हैं मीज नगन आँखों से दिखाई नहीं देते हैं तो फिर हम इनके बारे में क्यों सोचते हैं क्यों जानना चाहते हैं because जितने भी पतात है इस world में वो किस से बने हुई है प्रोमदा ऐटम परमानू से ही सभी पतातों का निर्मान हुआ है इसलिए हम इसको जानने की इतनी कियोस्टी हुती है परमानू का जो साइस होता है जो परमानू की तरीजिया है उसको नैनो मीटर में मेयर किया जाता है नैनो मीटर का मतलब क्या होता है एक नैनो मीटर दस की पावर माइनस नो मीटर के बराबर होती है यदि हम सबसे छोटे परमानों जिसका नाम क्या है हाइड्रोजन हम उसके बात करते हैं तो उसकी तरीजिया कितनी होती है 10 की पावर माइनस 10 मिटर इट मीज हाइडोजन की जो तरीजिया है वह बहुत ही समोर होती है जल की जल के अनू की जो तरीजिया होती है वह होती है 10 की पावर माइनस 9 हेमोगलोबिन अनू की तरीजिया 10 की पावर माइनस 8 होती है रेत की कन जिसे हम देख सकती है 10 की पावर माइनस 4 होती है चीटी का जो साइज है वह होता है 10 की पावर माइनस 3 मीटर और सेव का साइज या तरीच्या जो होती है वह होती है 10 की पावर माइनस 1 मीटर तो इट मींज क्या है कि दी की तालिका में सबसे छोटा साइज हमारे पास किसका है परमानू का तो परमानू का जो साइज है वह बहुत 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 ही छोटा होता है जा रही है भविन तत्वों के परमानू के अधुनिक परतीक मींज सिंबल जौन डाल्टन के दवारा भविन तत्वों के परमानों के लिए सिंबल दिये गए जो एक तत्व की निश्चित मत्रा की ओर इशारा करती थी निज वे हैं तत्व में प्रेजेंट एक परमानों के लिए सिंबल अंकित किया गया फोर इक्जांपल जो हमारे पास यह टेबल दिया गया है इस टेबल में हमारे पास लेट हम कोपर की बात करते हैं तो कोपर का नाम सी इसलिए रखा गया क्योंकि वेह साइपरस से उत्पन हुआ है साइपरस वह थान है जहाँ पर कोपल फर्स टाइम उप्टेन किया गया कुछ तत्वों की जो नाम थे वह उनके वशिष्ट रंग को रिपर्जेंट करते थे ऐसे जब हम बात करते हैं सोने की मींस गोल्ड जिसको जी से हमारे पास रिपर्जेंट किया गया है तो इसका जो जी शब्द है वह हमारे पास गोल्ड मींस पिले रंग को रिपर्जेंट करता है अकोर्डिंग टू साइंटिस्ट बर्जेलियस बर्जेलियस ने जो हमारे पास एट प्रैजेंट नेमी का सिस्टम है वो परवाइड किया और इसी नियम को फ़र्जर सपोर्ट किया गया विज़ा IUPEC जिसका मेनिक होता है International Union of Pure and Applied Chemistry International Union of Pure and Applied Chemistry यह एक अंतरश्टिय संसा है, और्गिनाइजेशन है जिसके दबारा किसी तद्व को कौन सा सिंबल देना है, वेह डिसाइड किया जाता है तो according to IUPEC system, किसी वे तद्व के लिए हम क्या यूज़ करेंगे वैसे ही दो या फिर एक इंगलिश का अलफाबेट जो फिर्स एलफाबेट यूज़ किया जाता है, वेह हमेशा कैपिटल लेटर में रेफर करना है और जो सेकिंड एलफाबेट होता है, वेह स्मॉल लेटर में रिपर्जेंट करना होता है तो आईउ-पी-ई-थी के अकॉडिंगली हाईडोजन को हम एच सिम्बल से रिपर्जेंट करते हैं हीलियम को रिपर्जेंट किया जाता है हे से क्योंकि अगर इसको भी ह से रिपर्जेंट करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि हम hydrogen की बात कर रहे हैं या फिर helium से तो it means क्या है कि हमारे पास या तो first letter को use किया जाता है to refer the symbol या फिर हमारे पास first two alphabet he जैसे हमने यहाँ पर use किया तो first two letters को use किया जाता है किसी भी symbol को represent करने के लिए और हमेशा mind में रखना है कि first letter capital होगा और दूसर letter small होगा इसी तरह से next lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, mention किये है next sodium, sodium तो हम इस तरह से लिखती है तो फिर इसके लिए na term क्यों use कि लिए क्योंकि जो तत्वो की naming है वह सिरफ English से drive नहीं की कि उसके लिए different language को use किया गया जैसे कि Greek, Yunani, Latin language को use किया गया तो sodium का another language में name होता है natrium इसे लिए हम इसे na symbol से represent करते हैं magnesium अब magnesium name में क्या specialty है कि हम magnesium की तरह से represent लिखते हैं तो magnesium में हमने first two letter नहीं use किये first letter और any other letter यह भी हमारे पास rule है कि जरूरी नहीं कि first two letter ही use करने हैं हम first letter और any other letter को symbol के लिए use कर सकते हैं next is aluminium silicon phosphorus next sulfur on the number sixty होता है chlorine argon next is potassium अब यह भी नाम आप देख रहे हैं potassium लेकिन मैंने लिखा क्या है के विकोज यह केलियम शर्द से obtain किया गया है जो कि Latin language से belong करता है और 20th के उपर हमारे पास क्या होता है calcium तो यह है up to 20 मैंने आपको इस symbol दिये हैं जिसको easily लेते हुए आपने याद करना है और जरूर याद करना है विकोज यह chemistry के basic हैं जिसके दवारा भी आप further chemistry में आगे बढ़ सकते हो जैसा आपने जॉन डाल्टन के दवारा दिया गया परमानु सिधान को अध्यन किया तो उसमें बहुत ही अच्छे परकास से हमारे पास सिर अनपात के नियम को समझाया गया था उसी से प्रेरित होकर different scientist के दवारा working की गई कि different परमानों का दरवेमान कितना होता है क्योंकि एक परमानों के दरवेमान को calculate करना बहुत ही टक्स था उन्होंने योगिक के दवारा परमानों के दरवेमान को find out किया जैसे अगर हम सोचे carbon monoxide क्या सुतर होगा इसका CO carbon monoxide तो इसमें हमारे पास दरवेमान का अनपात 3 अनपात 4 पाया गया यदि carbon monoxide में carbon 3 ratio 4 present है तो it means यदि हम carbon को 1U suppose कर ली carbon के दरवेमान को 1U suppose कर ली तो carbon 4 by 3 4 by 3 गुना अधिक दरवेमान वाले oxygen के साथ combine करके carbon monoxide को बना रही है means carbon का दरवेमान हमारे पास 1U और oxygen का दरवेमान 1.33U यू अप्टेन हुआ तो हमने योगिक से carbon तथा oxygen के दरवेमान को अप्टेन किया है यहां पर यू का मीनिक होता है unified दरवेमान IUPAC के accordingly प्रमानु दरवेमान के लिए AMU atomic mass unit को इकाई के रूप में यूज किया गया बात में इसको यू से represent करना शुरू किया गया जिसका मीनिक होता है unified दरवेमान तो प्रमानु दरवेमान की इकाई कौन कौन सी होती है U as well as AMU प्रमान में उक्सीजन को दरवेमान इकाई के रूप में उपयोग में लाया गया कहने का मीनिक है कि उक्सीजन परमानु के दरवेमान के एक वटा सोल में भाग को as a परमानु दरवेमान इकाई माना गया उक्सीजन को परमानो द्रवेमान इकाई लेने के बहुत से रीजन थे जैसे कि उक्सीजन बहुत ही ज़्यादा रियक्टिव होता है यह बहुत से एलिमेंट से रियक्ट कर सकता है Secondly, उक्सीजन अगर परमानो द्रवेमान इकाई के रूप में ली जाती है तो बहुत से पर्मानों का जो द्रवेमान है वह पूरन संख्या के रूप में उक्टेन होता है और हमारे साइंटिस यही चाहते थे कि जो पर्मानों द्रवेमान है वह पूरन संख्या के रूप में हमें प्राप्त हो कुछ limitations के कारण और season को पर्मानो दरवेमान इकाई की रूप में नहीं लिया गया सब 1961 में कारबन को पर्मानो दरवेमान इकाई के रूप में लिया गया और जिसको हम आज भी follow करते हैं उसी समय हमारे पास AMU के लिए क्या term या क्या परिभाशा बनी AMU means atomic mass unit here you can say पर्मानो दरवेमान इकाई एक बटा बारा गुना कारबन के एक पर्मानो के एक पर्मानो का दरवेमान और जो कारबन लिया गया जैसा कि आपको पता है कारबन के different isotopes पाई जाते हैं समस्थानिक पाई जाते हैं कारबन 12, 13 and 14 तो यहाँ पर कौन से समस्थानिक को यूज किया गया C12 को तो इसको एक पर्मानो दरवेमान इकाई लिया गया और different element के दरवेमान को find out किया गया जैसे कि यदि हम mention करते हैं oxygen को तो oxygen का दरवेमान 16 amu है या इसको simply amu को हम you से भी represent कर सकते हैं जैसे कि हमने पहले पढ़ा था तो 16 amu का meaning क्या है कि oxygen जो है वह एक amu से 16 times greater है that means oxygen 16 times greater than 1 by 12 mass of one atom of carbon मतलब carbon के एक परमानों के दरवेमान का 1 by 12 से गुना करने पर जो हमें प्राप्त होगी amount उसको 16 times जब करेंगे तो हमारे पास oxygen का दरवेमान उप्टेन होगा किसी परकार किसी वे तरत के सापेक शिक परमानों दरवेमान को उसके परमानों के ओसक दरवेमान का कारवन 12 परमानों के दरवेमान के एक वटा बार में भाका उनपार दवारा परभाशित किया जाता है परकार हम अन्य तत्वों के दरवेमान को मेंशन कर सकती है जैसा कि हमारे पास hydrogen का दरवेमान होता है 8U, Helium, 4U, Lithium, 7U, Beryllium, 9U, Gorone, 11U, Carbon, 12U, Nitrogen, 14U, Oxygen, 16U, Chlorine, 19U, Neon, 20U, Sodium, 23U, Magnesium, 24U and so on आपके पास डिफेंट एलिमेंट्स का दरवेमान अप्टेन हो सकता है किसके दवारा हम हैं मेंशन कर रहे है विद दा हेल्प ओफ कार्बन कार्बन को as a परमानू दरवेमान इकाई जब हम मानते हैं तो हमारे पास डिफेंट एलिमेंट का दरवेमान दिया गया है ये थे हमारे पास रूल जिसके दवारा हम परमानू के दरवेमान को रिपर्जेन करते हैं most important जो परमानू होता हैं वहे सब्तंतर रूप में बहुत कम पाया जाता है परैमानू एक दूसे के साथ जुड़ कर तो अनू या पिर आयन की रचना करते हैं आयन तथा अनू जो होते हैं वहे बड़ी संख्या में एक दूसे से जुड़ कर पदार्थों का निर्मान करते हैं जिने हम देख सकते हैं तो अब आप समझ सकते हैं कि परमानों के बारे में जानकारी रखना हमारे लिए कितना important है तो यह था हमारा आज का topic परमानों किसे कहते हैं परमानों द्रव्यमन कैसे calculate किया जाता है और most important हमारे दो नियम जो थे द्रव्यमन सरक्षन नियम तथा स्थिर अनपात का नियम इन्हें आपनी अच्छी तरह से learn करना हैं मिलते हैं हमारे next वीडियो में बाई बाई